So first of all, take out your books and open the page number 153. Okay? Yes. कल हमने स्टडी की थी इसी चैप्टर की कि उसमें लास्ट में गौरव पूछता है कि क्या हमारे देश का भी कोई कबड्डी टीम है या देश की कोई, तो शारीरिक शिक्षक आंसर देते हैं कि हाँ बिल्कुल, यानी हमारा जो देश भारत है पूरे एशिया महाद्वीप की कबड्डी चैंपियन है और ये हमारे लिए बड़े गौरव की बात है। Okay, yes, so now we start. विजेता टीम कौन होती है? तो आंसर है बेटा, जो टीम ज्यादा अंक पाती है वह विजेता होती है। सेकंड, एशिया महाद्वीप का कबड्डी चैंपियन कौन है? तो आंसर है एशिया महाद्वीप का कबड्डी चैंपियन भारत देश है। थर्ड, टीम को अंक कैसे मिलते हैं? तो रेडर जितने खिलाड़ियों को छूकर सुरक्षित वापस अपने कोर्ट में आ जाए उतने अंक, या रेडर पकड़ा जाए तो एक अंक, इस प्रकार अंक मिलते हैं। ओके, रेडर किसे कहते हैं ये आपको पता है कि जो कबड्डी कबड्डी का उच्चारण दे, उच्चारण करके विपक्षी पाले में कबड्डी देने जाता है वह रेडर कहलाता है और उसे पकड़ने वाले कैचर कहलाते हैं। Got it? Next, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक लिखिए। यानी इस गद्यांश का क्या शीर्षक होगा? तो इसका शीर्षक है मजेदार kabaddi. Next, para number five, Salim. Salim कहता है क्या हमें पढ़ाई की तरह खेलों में भी आगे मदद व प्रोत्साहन मिलेगा? क्या हमें पढ़ाई की तरह खेलों में भी आगे मदद या प्रोत्साहन मिलेगा? तो शारीरिक शिक्षक कहते हैं अवश्य अवश्य, कबड्डी ही नहीं वरन हर खेल आप खेल सकते हैं, जैसे फुटबॉल, हॉकी, कुश्ती खो खो बैडमिंटन, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल आदि। ओके तो शारीरिक शिक्षक समझाते हैं कि अवश्य क्यों नहीं, कबड्डी ही नहीं बल्कि हर खेल आप खेल सकते हैं। जैसे कि बताया फुटबॉल, हॉकी, कुश्ती खो खो बैडमिंटन, वॉलीबॉल और बास्केटबॉल, यानी सारे खेल आप खेल सकते हैं। तो मांगीलाल कहता है कि वाह गुरुजी, अब तो नियमों के साथ साथ खेलने में आनंद बढ़ जाएगा। तो क्या कहता है मांगीलाल कि अब जब हम नियम जान गए हैं, नियमों की जानकारी हो गई है, तो अब नियमों के साथ खेलने में तो बड़ा आनंद आएगा, बड़ा मजा आएगा। तो शारीरिक शिक्षक कहते हैं हाँ, खेल को भी पढ़ाई की इस तरह पूरी मेहनत, लगन व एकाग्रता से खेलना चाहिए। ओके, तो क्या कहते हैं कि आपको खेल को भी पढ़ाई की तरह पूरी मेहनत करके, पूरी लगन से और पूरी एकाग्रता से, है ना, खेलना चाहिए। ओके, एकाग्रता के लिए मैं आपको दो पंक्तियां सुनाता हूं। अब शारीरिक शिक्षक एकाग्रता के लिए दो पंक्ति सुनाते हैं। क्या है? खेलो तो इतना खेलो कि खेल पढ़ाई बन जाए, और पढ़ो तो इतना पढ़ो कि पढ़ाई खेल बन जाए। अगेन, खेलो तो इतना खेलो कि खेल पढ़ाई बन जाए, और पढ़ो तो इतना पढ़ो कि पढ़ाई खेल बन जाए। ये दो पंक्तियां सुनाते हैं। बच्चों द्वारा जोरदार तालियां की गड़गड़ाहट, यानी इन पंक्तियों के बाद बच्चे सभी ताली बजाकर इस पंक्ति के अवैध में स्वागत करते हैं। ओके बेटा, यस। अब इस पेरा से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। फर्स्ट, कबड्डी के अलावा कुछ खेलों के नाम बताइए। अभी हमने पढ़ा था फुटबॉल, हॉकी, कुश्ती, kho kho, badminton, volleyball, basketball. Okay, next, खेल किस प्रकार खेलना चाहिए? तो देखिए, खेल को भी पढ़ाई की तरह पूरी मेहनत, लगन व एकाग्रता से खेलना चाहिए।
शारीरिक शिक्षक ने कविता की कौन सी दो पंक्तियाँ सुनाई? तो अभी हमने पढ़ी थी, खेलो तो इतना खेलो कि खेल पढ़ाई बन जाए और पढ़ो तो इतना पढ़ो कि पढ़ाई खेल बन जाए। ओके, यानी एकाग्रचित होकर हमें जो भी कार्य करें, चाहे हम खेल खेलें या चाहे हम पढ़ाई करें, तो हमें एकाग्रचित होकर हर कार्य को करना चाहिए। ओके, उपयुक्त गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक दीजिए। तो इस गद्यांश का शीर्षक है, या इस गद्यांश का क्या शीर्षक है? मजेदार कबड्डी। ओके, यस, ओके, इस तरह यह हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ। Okay, so now we will do activity and question answer of this chapter. Okay, so turn to the page number 154. Yes, yes, start करते हैं लिखे। So first of all you have to mention the date. Okay, yes, first सही उत्तर का क्रमाक्षर छांटकर कोष्टक में लिखें। अ, भारत कबड्डी में कौन से महाद्वीप का चैंपियन है? अफ्रीका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया। तो राइट आंसर होगा अपना एशिया। क्या होगा? एशिया। भारत कबड्डी में एशिया महाद्वीप का चैंपियन है। ब, कबड्डी से लाभ होते हैं। क्या-क्या लाभ होते हैं? ऑप्शन से इसमें क्या लाभ होते हैं? उत्तम स्वास्थ्य, सुगठित शरीर, मानवीय गुण एंड उपयुक्त सभी। तो क्या होगा आंसर? उपयुक्त सभी, यानी उत्तम स्वास्थ्य भी मिलता है, मानवीय गुण भी विकसित होते हैं और सुगठित शरीर भी बनता है। उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर होगा लास्ट वाला ऑप्शन, ये द ऑप्शन है। यहाँ पर प्रिंट मिस्टेक की वजह से ग छप गया है, तो द उपयुक्त सभी।
नेक्स्ट, सही व गलत का निशान लगाइए। कबड्डी में पकड़े या कबड्डी में पकड़ने वाले को कैचर कहते हैं, तो आंसर राइट है। पकड़ना कैच कहलाता है और जो पकड़ता है उसे कैचर कहते हैं, राइट। कबड्डी देने वाले को रेडर कहा जाता है, ये भी राइट है। जो कबड्डी कबड्डी का उच्चारण करते हुए कबड्डी देने जाता है विपक्षी पाले में, वह रेडर कहलाता है, राइट। सर, खेलते समय एक दल में आठ खिलाड़ी होते हैं, नौ, एक दल में सेवन खिलाड़ी होते हैं, सेवन प्लेयर होते हैं, तो क्या होगा, ये रॉन्ग हो गया। एंड भारत कबड्डी में एशियन चैंपियन है, यस, तो ये होगा right. Okay, got it, yes. अब है थर्ड, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। नियमों के साथ खेलने से आनंद, क्या कहा, नियमों के साथ खेलने से आनंद जाएगा, डैश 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 जाएगा, तो राइट आंसर क्या होगा, बढ़ जाएगा या घट जाएगा? बढ़ जाएगा। तो नियमों के साथ खेलने से आनंद बढ़ जाएगा, तो हम भरेंगे बढ़। नेक्स्ट, खेलो तो इतना खेलो कि खेल बन जाए, तो क्या बन जाए, पढ़ाई बन जाए। क्या बन जाए, पढ़ाई। नेक्स्ट, प्रतियोगिता में मैच कराने वाले को डैश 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 कहा जाता है। क्या कहा जाता है, निर्णायक या वकील? तो राइट आंसर होगा निर्णायक। तो प्रतियोगिता में मैच कराने वाले को क्या कहा जाता है, निर्णायक। Got it, okay. Next, next देखिए क्वेश्चन आंसर। कबड्डी के कोर्ट की लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है? तो कबड्डी के कोर्ट की लंबाई 11 मीटर व चौड़ाई 8 मीटर होती है। तो आपसे पूछा जाए बेटा कबड्डी कोर्ट की जो लेंथ होती है, लंबाई होती है, वह कितनी होती है? तो 11 मीटर और उसकी चौड़ाई 8 metre. Got it, okay. Next.
कबड्डी खेल के मुख्य लाभ लिखिए, यानी कबड्डी खेल खेलने के क्या लाभ हैं। देखिए, कबड्डी के खेल से शरीर स्वस्थ एवं सुगठित, दिमाग तेज व मन प्रसन्न रहता है तथा देश के लिए खेलने की भावना जागती है। ओके, यानी कबड्डी खेल खेलने से शरीर स्वस्थ रहता है, सुगठित रहता है, अच्छा रहता है, दिमाग तेज रहता है और मन हमेशा प्रसन्न रहता है और देश के लिए खेलने की भावना जागृत होती है। Got it? Next six number, खेल को कैसे खेलना चाहिए? तो देखिए आंसर, खेल को पढ़ाई की तरह पूरी लगन, मेहनत व एकाग्रता से खेलना चाहिए। यानी कोई भी खेल खेलें तो उसे पढ़ाई की तरह पूरी मेहनत के साथ, पूरी लगन से और पूरी एकाग्रता से खेलना चाहिए। अब है इनके बारे में क्या समझे, उत्तर लिखें। ओके, फर्स्ट है रेडर। हमने कितनी बार रेडर के बारे में पढ़ा। देखिए, कबड्डी देने वाले को रेडर कहा जाता है, यानी जो कबड्डी देने जाता है उसे क्या कहा जाता है? रेडर। कैचर, कबड्डी में पकड़ने वाले को क्या कहते हैं? कैचर। तो कबड्डी में पकड़ने वाले को कैचर कहा जाता है। नेक्स्ट स, निर्णायक, मैच खिलाने व निर्णय देने वाले को निर्णायक कहते हैं। यानी जो मैच खिलाता है उसे क्या कहा जाता है? निर्णायक। ओके, तो मैच खिलाने व निर्णय देने वाले को क्या कहा जाता है? निर्णायक। फिर है कबड्डी कोर्ट। कबड्डी कोर्ट देखिए बेटा, जिस मैदान पर कबड्डी खेली जाती है उसे कबड्डी कोर्ट कहते हैं। यानी जिस ग्राउंड पर, जिस मैदान पर कबड्डी खेली जा रही है वो क्या कहलाता है? कबड्डी कोर्ट। अब देखिए नेक्स्ट, भाषा की बात। नीचे लिखे शब्दों के विलोम शब्द लिखें। विलोम शब्द मीन्स अपोजिट वर्ड, जिसे इंग्लिश में कहते हैं अपोजिट, विपरीतार्थक शब्द या उल्टे शब्द। ओके, जैसे ज्यादा, तो ज्यादा मीन्स बहुत अधिक, और इसका अपोजिट या विलोम शब्द होगा कम। विपरीतार्थक शब्द भी कहते हैं, विलोम शब्द भी कहते हैं, उल्टे अर्थ वाले शब्द भी कहते हैं। सरल का जटिल या कठिन भी होता है। ओके, दंड और पुरस्कार। दंड मीन्स सजा और पुरस्कार मीन्स इनाम। ओके, तो क्या बने? ज्यादा का कम, सरल का जटिल और दंड का पुरस्कार। Got it? Next, सु प्लस गठित मिलकर सुगठित बना। यहां पर सु शब्दांश का प्रयोग हुआ है। आप भी सु शब्दांश जोड़कर नए शब्द बनाएं। जैसे देखिए, सु प्लस रम्य, सुरम्य, है ना, सुंदर। सु प्लस शील, सुशील, ओके, यानी गुणवान। सु प्लस काल, सुकाल, अच्छा समय, अच्छा काल। और सु प्लस मार्ग, सुमार्ग, यानी अच्छा रास्ता है, अच्छा मार्ग। Is it clear? तो क्या बना? सुरम्य, सुकाल, सुशील, सुमार्ग। ओके, ये सब सुशब्दांश से मिलकर बने शब्द हैं। Is it clear? Okay, इस तरह हमारे एक्टिविटीज एंड क्वेश्चन आंसर भी कंप्लीट हुए। So this all activities and question answer you have to do in your notebook in clear writing. So सारी एक्टिविटीज और क्वेश्चन आंसर को आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक में सुंदर राइटिंग से करना है। Got it? Okay.